हेलो, गुड आफ्टरनून, नमस्कार। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, जैसा कि मैं आपको इस चैनल के ऊपर यूनिट नंबर सेवन आपको पढ़ा रहा हूँ, तो देखिएगा यूनिट नंबर सेवन में कुछ आपको देखने को मिलेंगी नई चीज़ें से यहाँ पे आपको आप, आ, देखने को मिलेंगी नई चीज़ें। क्या बताऊँ मैं आपको, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं स्टेट पीएससी और जितने भी जो सबऑर्डिनेट एग्जाम वगैरह जो होते हैं वो ढेर सारे यंत्र जो होते हैं, मीटर्स जो होते हैं, इनके ऊपर यहाँ से क्वेश्चन लोग करते हैं। तो मैं कुछ मीटर्स लाया तो मैं ढेर सारे मीटर्स हैं, तो मैं यहाँ पे कुछ आईएमपी मीटर्स आपको साथ शेयर करना चाहूँगा ताकि आपको पता चले कि भाई यहाँ से कैसे कैसे क्वेश्चंस बनते हैं। चलेगा, पहला बात करते हैं, देखो एक्सेलेरोमीटर, ये आपने देखा होगा, ये क्या बताता है, जो गाड़ी जो होती है, गाड़ी की जो स्पीड जो होती है, वाहन की चाल जो होती है, उसको बताने के लिए एक्सेलेरोमीटर का यूज किया जाता है। एक मिनट रुकिएगा, जो एक्सेलेरोमीटर का यूज है गाड़ी की जो वृद्धि, गाड़ी की चाल में जो वृद्धि होती है उसको बताने के लिए यूज इसका किया जाता है। चलेगा, एक्यूमुलेटर एक आपको संयंत्र आपको देखने को मिलेगा, एक इंस्ट्रूमेंट देखने को मिलेगा जो क्या काम करता है। एक मिनट, देखिए एक्यूमुलेटर क्या काम करता है, कुछ समय तक ये इलेक्ट्रिसिटी को, विद्युत धारा को संचित कर सकता है, स्टोर कर सकता है। एक्ट्रोमीटर आप देखिएगा, ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा भी जा चुका है। एक्ट्रोमीटर, एक्ट्रोमीटर ये क्या काम करता है, सूर्य से जो आने वाले जो विकिरण जो है, रेडिएशन जो है, उसको निर्धारित करता है, उसको मेजर करता है एक्ट्रोमीटर। एरोमीटर ये तो आपको पता होगा, तो जो गैसों का जो भार को मापता है। अल्टीमीटर देखिएगा, जो विमान की जो ऊंचाई, कभी आपने विमान में सफर किया हो तो बताता है इतनी ऊंचाई पर उड़ रहा है, तो अल्टीमीटर विमानों की ऊंचाई मापने के लिए उपयोग किया जाता है। तो इस पूरी सीट से देखिएगा अल्टीमीटर के ऊपर क्वेश्चन बना हुआ है, जो कहाँ से क्वेश्चन बने हुए हैं मैं उनको हाईलाइट कर देता हूँ। एक अल्टीमीटर से क्वेश्चन पूछा है और एक्ट्रोमीटर, यहाँ दो से क्वेश्चन बन चुके हैं। तो ये दो आपके बहुत बहुत काम के, दो को आप याद रखिएगा, बाकी बाकी के ऐसे हैं याद हो जाए तो अच्छी बात है, ना हो तो कोई ऐसी दिक्कत वाली बात भी नहीं है। चलेगा, अगला क्वेश्चन पहले इसमें आपको आईएमपी में आपको बता दूं, आईएमपी कौन सा है। ओके, यहाँ से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक पूछा एमीटर पूछा है और दूसरा एनीमोमीटर यहाँ पर पूछा गया है। तो मैं दो के ऊपर ही चर्चा करूंगा आपको, ताकि आपको ज़्यादा याद करना ना पड़े। बात करते हैं एमीटर, ये तो आपने सभी ने देखा होगा, यदि किसी ने फिजिक्स के प्रैक्टिकल किए होंगे तो जो विद्युत धारा जो होती है, इलेक्ट्रिक करंट जो होता है, उसको मेजर करने के लिए एमीटर का यूज़ किया जाता है। बात करेंगे एनीमोमीटर, देखिएगा एनीमोमीटर, एनीमो का मतलब होता है एयर, तो ये क्या काम करता है, जो हवा जो बह रही है वो कितनी तेजी के साथ बह रही है उसकी शक्ति को मापने के लिए एनीमोमीटर का यूज किया जाता है। इस एनीमो, एनीमोमीटर को आप देखेंगे कहाँ पर, जहां पर जो प्लेन वगैरह उड़ते हैं तो वहां पर एनीमोमीटर होता है। तो क्या करता है, वायु की दिशा तो दूसरे बताते हैं मगर गति जरूर बताई जाती है। चलेगा। ऑडियोमीटर, ऑडियोफोन और स्कोप, ये, ये देख सकते हो आप, और स्कोप आप देख सकते हो। कभी आप कान चेक कराने के लिए गए हो तो डॉक्टर क्या काम करता है, एक पतला सा वायर होता है कान के अंदर वो एंटर कराता है और सामने उसकी कंप्यूटर स्क्रीन पर वो कुछ दिखाई देता है, उसी को बोला जाता है ऑरो, ऑरोस्कोप कहा जाता है। तो ये क्या काम करता है, कान के आंतरिक भाग का निरीक्षण करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। चलेगा, इन सब में से जो मैं जो काम का है आपको बताऊंगा, ज़्यादा मैं आपको अननेसेसरी इंफॉर्मेशन नहीं दूंगा। जहाँ से क्वेश्चन बने हुए हैं, देखो ये तो इससे मान के चलो आप पचास बार क्वेश्चन बन चुका है, पचासों बार। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होगे जो मैंने बैरोमीटर को आपको बताया है, बैरोमीटर हो गया और बाइनाकुलर्स जो हो गया, तो यहाँ पे आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा, बैरोमीटर का यूज़ आपको देखने को मिलेगा। तो इसको मैं आपको पहले भी डिस्कशन कर चुका हूँ इसके बारे में, ये होता क्या है, इसका फंक्शन कैसा होता है। तो बात करते देखिएगा, जो बैरोमीटर जो आपको दिखाई दे रहा है तो ये क्या काम करता है, ये वायुमंडलीय दाब को, प्रेशर को मेजर करने के लिए, वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए उपयोग किया जाता है। किसका, बैरोमीटर का। ये बात समझ में आ रही है। बात करते हैं आगे और देखिएगा, हाँ तो बैरोमीटर के समय आप याद रखिएगा, बैरोग्राफ क्या होगा, जो आपका जो प्रेशर जो होगा उसको आपने ग्राफ के ऊपर अंकित कर दिया है, ग्राफ के ऊपर उसको क्या कर दिया आपने, उकेर लिया है, उसी को क्या बोला जाता है, बैरोग्राफ यहाँ पर कहा जाता है। चलिएगा आगे बात करते हैं, आगे से हम बात करते हैं, हाँ बर्नियर कैलिपर्स, ये भी एक बार आ, कभी पूछा है। बर्नियर कैलिपर्स का देखिएगा आपने यूज कहीं देखा हो तो बर्नियर कैलिपर्स क्या होता है, कभी आप बेलनाकार आप सिलेंडर को आप देखिएगा, जो सिलेंडर जो होता है, देखो ये जो बेलनाकार आपको सिलेंडर दिखाई देता है, अब इसका जो अंदर का व्यास कितना है, रेडियस कितनी है, और बाहर का जो कि देखो डायमीटर ये कितना होगा, इसको मापने के लिए बर्नियर कैलिपर्स का यूज किया जाता है। तो जो बर्नियर कैलिपर्स यदि आपने देखे हो कहाँ पर ये आपको देखने को मिलेगा, लेबोरेटरी में फिजिक्स की आपने एक्सपेरिमेंट किए होंगे तो बर्नियर कैलिपर्स आपको देखने को मिलेगा। बाकी के यदि आप छोड़ना भी चाहें तो आप छोड़ सकते हैं, मगर इन दो को आप नहीं छोड़ेंगे। बाकी ऊपर मैं डिस्कशन भी नहीं करा रहा हूँ ज़्यादा। देखिएगा यहाँ से जो क्वेश्चन पूछा गया मैं आपको बताता हूँ, जो काम के उनको अपन देखते चलेंगे। हाँ कैलोरीमीटर आपको देखना पड़ेगा, और बाकी कोई काम के खास तो नहीं है। कैलोरीमीटर जरूर आप देखें। एक कार्बोरेटर भी एक और क्वेश्चन पूछा था, कार्बोरेटर जो होता है यहाँ पर पेट्रोल और एक क्या होता है, ईंधन का दहन होता है कार्बोरेटर वाहनों में आपको देखने को मिलेगा।
तो बात करना चाहूंगा पहले कैलोरीमीटर, तो ये आपको याद रहेगा कैलोरी। तो यहाँ पे क्या होती है, आपने एक बम कैलोरीमेट्री आपने पढ़ा होगा, तो ऊष्मा की जो मात्रा जो होती है, किसी पदार्थ से कितनी एनर्जी जो आपको मिलती है उसको मेजर करने के लिए कैलोरीमीटर का यूज यहाँ पर किया जाता है। बात करते हैं कार्बोरेटर का यूज अपन बात करें तो कार्बोरेटर का यूज यहाँ पे क्या होता है, कार्बोरेटर आपको देखने को मिलेगा जहाँ पर पेट्रोल का अंतःदहन होता है, पेट्रोल को वहाँ पर बर्न करके एनर्जी को यूज किया जाता है, तो कार्बोरेटर में ये आपको देखने को मिलेगा। कार्डियोग्राफ में आपको बता ही चुका था, कार्डियोग्राफ जो हृदय की जो गति होती है, हृदय की जो वेव जो होती है P Q R S T, उसको मेजर करने के लिए यहाँ पे कार्डियोग्राफ का यूज किया जाता है। तो इसमें से आप कैलोरीमीटर और कार्बोरेटर दो याद रखेंगे, कार्डियोग्राफ मैंने आपको डिटेल में ही बताया है। चलिएगा आगे की तरफ बात करेंगे, इन सभी में जो सबसे ज़्यादा काम का है वो कैस्कोग्राफ, और उसके ऊपर मैं डिस्कशन करा चुका हूँ। कैस्कोग्राफ क्या होता है, कैस्कोग्राफ प्लांट जो होता है, पौधा जो होता है, पौधे की जो ऊंचाई जो होती है, पौधे की ऊंचाई को मेजर करने के लिए, पौधे की ऊंचाई को मापने के लिए यूज किया जाता है क्या, कैस्कोग्राफ का यूज किया जाता है। इस कैस्कोग्राफ को जगदीश चंद्र बोस ने बनाया था, आपने सुना होगा जीसी बोस, जीसी बोस ने इसको क्या किया था, इन्वेंट किया था या इसको बनाया था। तो जगदीश चंद्र बोस ने इसको बनाया था। इसी के दौरान उन्होंने ये सिद्ध करके बताया था कि पौधों में भी क्या होता है, पौधों में भी क्या होता है, सेल डिवीजन होता है, कोश का विभाजन होता है, और पौधे भी क्या होते हैं, जीवित होते हैं। तो आप कैस्कोग्राफ को नहीं भूलेंगे भाई यहाँ से। तो कैस्कोग्राफ का काम करता है पौधे की जो वृद्धि को दर्शाने वाला ये मीटर होता है। अगला देखते हैं अपन, हाँ देखिएगा क्रायोमीटर, इसको आपको याद रखना है क्रायो। तो मैंने आपको सिखाया भी था एक शब्द, क्रायो का मीन्स ही होता है लो टेम्परेचर। देखिएगा क्रायो का मतलब ही होता है क्या, कम तापमान, और मीटर मतलब कम तापमान को मापना। याद करिए मैंने आपको सिखाया था एक शब्द क्रायो प्रिजर्वेशन, मैंने एक शब्द आपको सिखाया था क्रायो प्रिजर्वेशन। देखो तो शून्य डिग्री के आसपास का तापमान है, उसको मापने के लिए क्रायोमीटर का यूज किया जाता है। ये बात आपको समझ में आ रही है। तो क्रायोमीटर ये आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। चलिएगा बाकी डेनियल सेल डेंसिटी तो आपको पता है, घनत्व वाला डेनियल सेल, ये आपके साइटोट्रॉन, ये हालांकि काम के तो नहीं है, आप चाहें तो उनको पढ़ सकते हैं। मैं आपको वो बता रहा हूँ जहाँ से क्वेश्चन बने हैं या बनने की संभावना रहेगी आपके। तो देखो पहला देखो आप डायलिसिस मशीन, यहाँ से इसको आप समझेंगे, और डायनो, डायनेमो आप यहाँ से दो से क्वेश्चन तो पूछे ही गए हैं। बाकी की मैं आपको जल्दी से बता दूंगा, हालांकि खास काम के नहीं है बाकी के। देखो डायलिसिस का होता है, डायलिसिस का मतलब होता है क्या, removal of colloidal particle from colloidal solution. कोलाइडी विलयन में से कोलाइडी कणों को अलग करना, ये प्रोसेस क्या कहलाती है, इसी को ही बोला जाता है क्या, डायलिसिस कहा जाता है। बात समझ रही है। तो डायलिसिस के माध्यम से होता क्या है, कोलाइडी कणों को अलग करते हैं। तो आप डायलिसिस मशीन का यूज कहाँ करते हैं, जब किडनी खराब हो जाती है या किडनी काम नहीं करती है, तो यहाँ से यूरिया को अलग करने के लिए डायलिसिस का यूज किया जाता है। डायनेमो आप याद रखेंगे, एक बार पूछा गया कि डायनेमो क्या काम करता है, तो ये जो मैकेनिकल एनर्जी जो होती है, इस मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाला एक यंत्र होता है। तो पहले कभी डायनामो साइकिल वगैरह में आपने देखा रोशनी करने के लिए लगे हुए होते थे, अब हालांकि वो ज़्यादा देखने को आपको नहीं मिलेगा।
चलेगा, अगली की तरफ चलूंगा, आगे की तरफ देखिएगा, यहाँ से ज़्यादा खास काम का है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। याद करिएगा मैंने बताया 1932 में दो साइंटिस्ट थे, एक नाम था रसिया के वैज्ञानिक थे नॉल एंड रस्का। नॉल वरस्का नामक वैज्ञानिकों ने इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप क्या किया था, इन्वेंट किया था, इसका आविष्कार किया था। तो ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप जो होता है देखिएगा ये क्या काम करता है, इससे आप मैंने आपको बताया भी था इसी चैनल के ऊपर कि 2 लाख गुना बड़ा करके देखा जाता है, 2 लाख गुना बड़ा करके किसके माध्यम से, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के माध्यम से। रसिया के दो वैज्ञानिक थे, नॉल वरस्का ने इसको इन्वेंट किया था, इसको बनाया था। अगला देखिए इसमें काम का जो मैं आपको बताता हूँ, हाँ दो इसमें बहुत मुझे काम के दिखाई दे रहे हैं। एक फैदोमीटर से ऊपर 3-4 बार क्वेश्चन पूछा है, एंडोस्कोपी के ऊपर और इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोस्कोप के ऊपर यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। इलेक्ट्रोस्कोप क्या कहलाता है कि विद्युत आवेश की उपस्थिति, मतलब विद्युत चार्ज कहीं पर है उसको बताने वाला मीटर होता है क्या, इलेक्ट्रोस्कोप। जबकि एंडोस्कोप क्या काम करता है, इंटरनल ऑर्गन को। याद करिएगा मैं आपको कई बार क्वेश्चन में बता भी चुका हूं, जो टी आई आर के ऊपर बेस्ड होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के ऊपर आधारित युक्ति होती है क्या, एंडोस्कोप। ये बात समझ आ रही है। तो एंडोस्कोप शरीर के अंदर आंतरिक अंगों को देखने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। बात समझ में। अगला देखिएगा ये फैदोमीटर भी आपको नहीं भूलना है। एस्के एस्केलेटर तो आपको पता होगा, कभी अपने मॉल में देखा हो तो जो चलती हुई सीढ़ियाँ होती हैं, यहाँ पे आप खड़े हो जाओ अपने आप ऊपर पहुंच जाते हो। जो फैदोमीटर जो होता है, फैदोमीटर, फैदोमीटर मतलब क्या काम करता है, समुद्र की जो गहराई को मापने के लिए इसका यूज किया जाता है फैदोमीटर का। चलिएगा आगे तरफ मैं बढ़ना चाहूंगा। इसमें कि काम का है फायर एक्सटिंग्विशर, जो आपने देखा होगा लाल कलर के सिलेंडर से आपको दिखाई देते हैं फायर एक्सटिंग्विशर। हालांकि इसका उपयोग आग बुझाने के लिए किया जाता है फायर एक्सटिंग्विशर का उपयोग, ठीक है। तो फायर एक्सटिंग्विशर जो होता है इसमें क्या होता है, इसमें होता है N A S C O three, sodium bicarbonate होती है, प्लस क्या होता है एच टू एस ओ फोर होता है। जब ये रिएक्शन करता है तब यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज होती है। बात समझ में आ रही है। ये क्या होता है फायर एक्सटिंग्विशर। बाकी देखिए एक ये भी याद रखिएगा, Geiger GM counter. GM counter क्या होता है, कहीं भी आपने देखा हो, मान लो ये सपोज क्या है, ये आपका परमाणु ऊर्जा संयंत्र है, परमाणु बिजली घर है, तो आसपास के क्षेत्रों में क्या होगा, रेडिएशन निकलेगा, विकिरण निकलेगा अल्फा बीटा गामा के तौर पर। विकिरण क्यों निकलेगा, विकिरण इसलिए यहाँ पर निकलेगा क्योंकि यहाँ पर होगा क्या, अल्फा किरण, बीटा किरण और गामा किरण का एमिशन होगा, ये किरणें ज़्यादा यहाँ पर निकलती हुई आपको दिखाई देंगी, तो उसको मापने के लिए गीगर मुलर काउंटर का उपयोग किया जाता है। तो फायर एक्सटिंग्विशर और गीगर मुलर काउंटर ये आप दो जरूर याद रखिएगा। अगला देखिएगा, देखो ग्रामोफोन, आपने पुराने जमाने में देखा होगा कुछ इस तरीके का एक साउंड का एक आवाज करने का होता, उस नीचे एक चकती लगी होती थी, वो घूमती थी, यहाँ पर उसको रख दिया जाता था। तो ग्रामोफोन पहले कभी यूज़ किया करते थे, अब तो यूज़ नहीं करते हैं। हार्ट लंग मशीन तो आपको पता है, हार्ट और लंग्स फेफड़ों का दोनों का काम करते हैं। गायरोस्कोप से घूमते हुए पहिए की गति, सपोज एक कोई मोटर घूम रही है तो मैंने बोला कितने आरपीएम से घूम रही है, आरपीएम का मतलब होता है राउंड पर मिनट से ये घूम रही है, तो उसको मेजर करने के लिए गायरोस्कोप का यूज़ किया जाता है। हार्ट लंग मशीन, हृदय और फेफड़ों के ऑपरेशन के समय हार्ट लंग मशीन को लगाई जाती है, इसको याद रखेंगे। हाइड्रो जितने भी द्रव जो होते हैं उनका घनत्व मापने के लिए हाइड्रोमीटर का यूज किया जाता है, जितने भी द्रव होते हैं हाइड्रो। और ये भी बहुत काम का भाई, हाइग्रो। हाइग्रो, हाइग्रो क्या काम करता है, जो एनवायरनमेंट में ह्यूमिडिटी है, वातावरण वायुमंडल में जो आर्द्रता है, उसको मेजर करने के लिए हाइग्रोमीटर का यूज किया जाता है। इनक्यूबेटर आप सभी को पता है, जो इमेच्योर बेबी पैदा होते हैं, अपरिपक्व बच्चे पैदा होते हैं, उनको कुछ समय तक क्या करके किया जाता है, आर्टिफिशियल कंडीशन में रखा जाता है ताकि उनका विकास अच्छे से हो पाए। तो यहाँ पर इनक्यूबेटर का यूज किया जाता है। सपोज एक बच्चा कोई सात महीने में पैदा हो गया, तो जो इनक्यूबेटर जो होता है यहाँ पर एक कंडीशन ऐसी बनाई जाती है ताकि जो बच्चे को जो कंडीशन मिल रही है कैसी, ये जैसा वो गर्भाशय के अंदर था वैसी कंडीशन बनाई जाती है, इनक्यूबेटर्स को कहा जाता है। जैक आपको पता है, कैलिडोस्कोप खास काम का नहीं, काइमोग्राफ खास, हाँ ये, ये याद करिएगा इसमें लैक्टोमीटर जो खास है उसको आपको बता रहा हूं मैं आपको, फिर कभी आप बोलेंगे याद हो जाएंगे तो मैं बाकी को भी आपको बता दूंगा। लैक्टोमीटर, ये लैक्टोमीटर याद रखिएगा, मिल्क में एक शुगर पाई जाती है, दूध में एक शर्करा पाई जाती है, इसको बोला जाता है लैक्टोज। आपको मैंने बताया था। इस लैक्टो, लैक्टोज को ही मेजर करता कौन सा, लैक्टोमीटर को मापता है, दूध की शुद्धता को मापने वाला ये यंत्र होता है। अगला देखिएगा लिखा हुआ लाइटनिंग कंडक्टर, हिंदी बोलते हैं इसको तड़ित चालक कहा जाता है। ये तो मेरे ख्याल से आपको पता होगा, यहाँ से क्वेश्चन भी बना हुआ है। जो लाइटनिंग कंडक्टर क्या होता है, जो बड़ी बड़ी जो इमारतें होती हैं, अब देखिएगा अब बिजली चमकेगी तो यहाँ पे ऊपर कुछ इस तरीके का संयंत्र लगा होता है, तो यहाँ पर ये जो वायर होता है ये कहाँ पर जमीन में अर्थिंग होती है। अब मान लो बिजली कभी चमकी तो बिजली इसके ऊपर गिरेगी तो ये क्या करता है, लाइटनिंग कंडक्टर यहाँ से बिजली होते होते जमीन में पास कर देता है, तो मतलब बिल्डिंग को नुकसान नहीं होता है। मगर आपसे ये नहीं पूछा कि लाइटनिंग कंडक्टर क्या होता, उसने ये पूछा था कि जो लाइटनिंग कंडक्टर होता कौन सी धातु का बना हुआ होता है, तो आप याद रखेंगे ये कॉपर का बना हुआ होता है। तो जो क्या काम करता है, बिजली चमकती है तो बिजली को क्या करता है, जमीन में ये पहुंचा देता है। लाउड लाउड स्पीकर आपको पता ही है, मैग्नेटो, बाकी कुछ खास काम का तो नहीं है, मगर लाइटिंग कंडक्टर के ऊपर यहाँ से क्वेश्चन बना हुआ है, इसलिए मैं इसको आपको बोलूंगा कि भाई इसको आपको याद रखना पड़ेगा। बल्कि मैक मीटर तो आपको पता होगा, जो बड़े वाहन होते हैं या हवाई जहाज जो होते हैं, मैक में उनकी रफ्तार मापा जाता है, मैं फिजिक्स में आपको बताऊंगा। अगला देखिएगा बहुत बहुत काम का है, एक मैनोमीटर यहाँ से काम का है। माइक्रो, माइक्रोस्कोप तो पीएससी ने पूछ ही लिया है, ये तो आपने पूछ देखा होगा, माइक्रोमीटर तो पीएससी ने पूछ ही लिया है। बात करते हैं मैनोमीटर, ये क्या काम करता है, ये गैसेस का प्रेशर बताता है, गैसों का ये दाब को मापता है। गैसों का दाब कैसा होता है देखिएगा, गैसों का दाब जो होता है, सपोज एक गुब्बारे में एक टायर में अपनी हवा भरी तो उसको मापने के लिए मैनोमीटर का यूज किया जाता है। और जबकि माइक्रोस्कोप का उपयोग छोटी और सूक्ष्म वस्तुओं को देखने के लिए, ये तो MPPSC ने आपका पूछ भी लिया है। बाकी मेगाफोन, माइक्रोफोन, माइक्रोमीटर, माइक्रोफोन ये नहीं पूछे, ये खास काम के भी नहीं है, ये तो नाम से ही स्पष्ट हो जाते हैं। तो मैनोमीटर और माइक्रोस्कोप दो के ऊपर क्वेश्चन बन चुका है।
यहाँ पे आप देखिएगा, मैं आपको बताना पसंद करूंगा, पेरिस्कोप के बारे में बताना पसंद करूंगा। पेरिस्कोप, पैराशूट नहीं, ऑसिलोग्राफ नहीं, माइक्रोटोम भी नहीं, पेरिस्कोप देखिएगा। पेरिस्कोप क्या होता है? ये दूर स्थित वस्तुओं को देखने के लिए उपयोग किया जाता है पेरिस्कोप। आपने देखा होगा सुशांत सिंह के पास यही पेरिस्कोप था, तो वो चंद्रमा वगैरह, स्टार्स वगैरह देखता रहता था। देखो ऐसी वस्तुओं को देखने में उपयुक्त होता है जो देखने की सीमा से दूर है और प्रत्यक्ष रूप से दिखाई नहीं दे रही, आपको दिखाई नहीं दे रही मगर है वो, तो उसका उपयोग क्या करते हैं, पेरिस्कोप का उपयोग वहां पर किया जाता है। इसको आप याद रखेंगे भाई। अगला देखिएगा ओम मीटर, ओंडो, फोनो। देखो तो इन सब में मैं आपको बताऊं, आ, सबसे अधिक काम का है आपका ओडोमीटर काम का है, पहियों द्वारा चली गई। मान लो आप देखो कभी रोड बनती है तो उनके पास एक साइकिल सी होती है, वो ओडोमीटर उसमें लगा हुआ होता है, तो वहां से वहां तक वो चला के ले जाते हैं कि भाई कितनी साइकिल चली है, जितनी साइकिल चली है तो उतना क्या है, उतनी दूरी है भाई, वहां तक आपकी रोड उतनी आपको बननी है। ओम मीटर, ओम प्रतिरोध को मापने की इकाई होती है तो ओम मीटर रेजिस्टेंस को मेजर करेगा। फोनोग्राफ, नेफ्टोमीटर, ये तो मैं आपको नहीं बताऊंगा, ये इसको मगर आप याद रखिएगा। ओडोमीटर से क्वेश्चन बना है और ओम मीटर कभी पूछा जा सकता है, ऐसी पॉसिबिलिटी इसकी है। अगला देखिएगा, इन सब में काम को पहले मैं आपको बता दूं, ओके फोनोमीटर ठीक है, इन सब में काम का देखिएगा, इन सब में काम का आपको दिखाई देगा क्या, फोनोमीटर सब में काम का है। फोनोमीटर ये क्या काम करता है, ध्वनि की तीव्रता को मेजर करता है, ध्वनि की तीव्रता को ये मापने वाला यंत्र होता है। कौन सा, फोनोमीटर। देखो देखो ध्वनि की स्तर को ज्ञात करने वाला यंत्र होता है, यहां से क्वेश्चन पूछा गया है। फोटो तो प्रकाश से संबंधित है, ये नहीं पूछा जाएगा। पिपेट यदि आपने देखा हो तो आपने कभी ट्राइटेशन वाले प्रैक्टिकल किए हों तो वहां पर एक पाइप होता है जिसका पेट थोड़ा सा फूला हुआ होता है, मुंह से अपन ऑक्सैलिक एसिड निकाल के फिनोफ्थेलिन उसको अपन ऐड करते हैं तो उसको बोला जाता है पिपेट कहा जाता है। तो इसमें आप केवल फोनोमीटर को आप याद रखिएगा, फोनोमीटर मगर इसमें काम का भी है। हाँ अच्छा क्वेश्चन आ गया यहाँ पे, तो पॉलीग्राफ को नहीं भूलना, यहाँ से क्वेश्चन पूछा है। पायरोमीटर को नहीं बोलेगा, पाइल हीरियो को नहीं बोलेगा, ये तीनों क्वेश्चन पूछेगा और अच्छे खासे पूछे गए हैं। जब मैं इनके आपको क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा ना तो आपको पता चलेगा कितने डिटेल में क्वेश्चन पूछे गए हैं इनके। तो जो पॉलीग्राफ जो होती है इसी को आप क्या बोलते हो, झूठ पकड़ने वाली मशीन आप बोलते हो। यदि आपने देखा हो पॉलीग्राफ मशीन, कुछ मूवीज वगैरह में होता है तो किसी हीरो ने किसी विलेन के हाथ में यहाँ पे कुछ ऐसे वो लगा देते हैं, प्लग से लगा देते हैं, वो सामने पूछता है आपसे क्वेश्चन आंसर पूछता है, ये कहलाती है पॉलीग्राफ मशीन कहलाती है। हाँ जी, वाकई में झूठ को पकड़ती है। ये जो मशीन होती है इसको मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा, जब पढ़ाऊंगा हार्मोन्स आपको पढ़ाऊंगा। आ, मैं आपको बता दूं 8 से 9 के बीच में शाम के समय मैं क्लास लेता हूं अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो जो ऊपर जो आपको लिंक दिखाई दे रही है ना उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आप आसानी से मेरी क्लास तक पहुंच सकते हैं। बिल्कुल आइए क्लास में, वहां पर मैं सिखा रहा हूं इसी के बारे में कुछ।
तो पॉलीग्राफ जो होता है, पॉलीग्राफ होता है एक हार्मोन होता है एड्रेनलिन। एड्रेनलिन हार्मोन जो होता है इसके ऊपर बेस्ड होती है। तो यहाँ पर होता क्या, जैसे हार्मोन निकलता है तो हार्ट बीट, ये एड्रेनलिन हार्मोन अपने ट्रिपल एफ एक्शन के लिए जाना जाता है, तो हृदय गति क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। मगर इस पॉलीग्राफ मशीन से जो मंजे हुए खिलाड़ी होते हैं, जो उम्दा खिलाड़ी होते हैं, उनको पकड़ा नहीं जा सकता पॉलीग्राफ मशीन से। बात समझ आ रही है? पॉलीग्राफ मशीन से उनको पकड़ा नहीं जा सकता। जहां भी शब्द आपको मिल जाए पायरो, पायरो का ही मतलब होता है हाई टेम्परेचर, उच्च तापमान। तो उच्च तापमान को मापने वाला यंत्र होता है क्या, पायरोमीटर। ये मैं आपको पढ़ाऊंगा जब आपको बताऊं क्या परमाणु बिजली घर। पायल हेलियोमीटर, सूर्य से आने वाले जो विकिरण जो होते हैं, रेडिएशन जो आ रहा है, alpha beta sorry UV rays आ रही, यूवी ए आ रही है, बी आ रही है, वो कितनी मात्रा में आ रही है, उसको मेजर करने के लिए पायल हेलियोमीटर का यूज किया जाता है। ओके, इन सभी में देखिए काम है, एक रडार का बहुत ज़्यादा काम है। रडार क्या काम करती है, पहले ये अल्ट्रासोनिक साउंड वेव के ऊपर आधारित था। सपोज कोई विमान है आपके टेरिटरी में प्रवेश कर रहा है, तो उसने अल्ट्रासोनिक साउंड वेव भेजी, यहाँ से टकरा कर आपने देखा होगा कंप्यूटर में जैसे जाएगा तो कुछ ऐसे रिंग बने होंगे, तो बोलते भाई मिसाइल यहाँ पर आ गई है, मिसाइल यहाँ पर आ गई है। तो ये जो सिस्टम कहलाता है, इसी सिस्टम को रडार सिस्टम बोला जाता है। यही सिस्टम कहलाता है कि रडार सिस्टम कहलाता है। इसको मैं आपको अभी फिजिक्स उसमें चल रही है, फिजिक्स में आपको बताऊंगा ही रडार क्या कहलाता है। और रेन गेज देखिएगा, हिंदी बोलते हैं वर्षा मापी यंत्र कहा जाता है। जैसे इस समय पानी गिर रहा है तो रेन गेज मीटर कुछ इस तरीके का होता है, ऊपर लगी होती फनल और नीचे लगा होता मेजरिंग सिलेंडर लगा होता, तो बताते हैं इतने मिलीमीटर वर्षा हुई, इतने मिलीमीटर यहाँ पे वर्षा आपको देखने को मिलेगी। हाँ, सेफ्टी लैंप आप देखिएगा, ये भी बहुत काम का है, ये दो तो आपको याद रखने पड़ेंगे भाई, बाकी आप भूल जाओ तो कोई दिक्कत नहीं। सेफ्टी हिंदी में इसको, हिंदी वाले इसको बोलते हैं अभयदीप बोलते हैं। इसका निर्माण किया था एक वैज्ञानिक का नाम है हम्फ्रे डेवी। हम्फ्रे डेवी ने इसका निर्माण किया था। ये होता क्या था, जो कोयले की खदान, उस समय ज़्यादा बिजली नहीं हुआ करती थी, कोयले खदान में खुदाई हो रही, यहाँ पे मीथेन गैस निकलती थी जो कि ज्वलनशील गैस होती है। अब लोग लालटेन लेके अंदर खुदाई करने के लिए जाते थे, अब जैसी ही मीथेन आग की संपर्क में आती थी यहाँ पे विस्फोट हो जाता था। तो हम्फ्रे डेवी ने क्या काम किया, उन्होंने एक लालटेन बनाया, एक लैंप बनाया। तो लैंप कैसा बनाया, तो लैंप के ऊपर उन्होंने स्टील की जाली को लपेट दिया। तो उससे होता क्या था, यहाँ से तापमान गर्म हुआ तो स्टील की जाली ने उस तापमान को क्या कर दिया, फैला दिया। तो उस तापमान के कारण इस मीथेन गैस को जलने के लिए पर्याप्त तापमान नहीं मिल पाता था, तापमान फैलने के कारण तो यहाँ पर विस्फोट नहीं हो पाता था। तो लोगों ने इसको सेफ्टी लैंप की संज्ञा दी, या हम्फ्रे डेवी का अभय दीप सुई को कहा जाता है। स्क्रू गेज यदि आपने प्रैक्टिकल किए हो फिजिक्स के तो कुछ इस तरीके का मीटर होता है, यहाँ पे ऐसा ही मीटर होता है, यहाँ से इसको अपन कसते हैं। तो मान लो इस तार की मुझे मोटाई मापनी है, जितना आप कसोगे तो तार की मोटाई को मापने के लिए एक मीटर का उपयोग किया जाता है। सीस्मोग्राफ बिल्कुल नहीं भूलेंगे भाई आप, सीस्मोग्राफ और सीस्मोमीटर भूकंप की तीव्रता से संबंधित है, इसको तो आप बिल्कुल नहीं भूलेंगे। सीस्मोमीटर, स्क्रू गेज भी पूछा गया है। स्पीडोमीटर तो आपको पता ही चल जाएगा। स्पेक्ट्रोस्कोप की आप समझ में जाएगा, स्पेक्ट्रम जो होता है, स्पेक्ट्रम मतलब जो अलग अलग कलर्स जो आपको दिखाई दे रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर स्क्रूगेज और सीस्मोमीटर, सीस्मोमीटर तो इतनी बार पूछा गया है, मैं आपको उसके बारे में तो डिटेल जानकारी ही आपको दूंगा, मतलब पचासों बार आपको देखने को मिलेगा सीस्मोमीटर। स्फेरो मतलब स्फेरिकल गोलाकार वक्रता को मापने के लिए ये नहीं पूछा गया, मगर ये जरूर पूछा गया है। इसको मैंने हालांकि आपको बता भी दिया। स्फिग्नोमैनोमीटर देखिएगा, स्फिग्नोमैनोमीटर का उपयोग कहाँ पे आप करते हो? आ, जो ब्लड प्रेशर को मेजर करने के लिए, याद करो ब्लड प्रेशर कितना होता है, one twenty upon eighty M M of H G, ये मैं आपको बता चुका हूँ। बस इसमें से स्फिग्नोमीटर तो बहुत ही काम का है। स्टेथोस्कोप देखिएगा, यहाँ से काम का है। स्टेथोस्कोप आपने देखा होगा डॉक्टर कान में एक, वो लगाए रहता है, जैसे आपकी हृदय की धड़कन को वो आपको चेक करता है, देखा होगा आपने, उसी को ही बोला जाता है कि स्टेथोस्कोप कहा जाता है। ये बहुत बहुत काम का है स्टेथोस्कोप। सबमरीन, हाँ ये तो आप पनडुब्बी है तो इसके बारे में खास काम का नहीं है, बस यहाँ से स्टेथोस्कोप याद रखेंगे। इसकी आविष्कार किया था ल्यूनेक, ल्यूनेक वैज्ञानिक थे जिन्होंने स्टेथोस्कोप का आविष्कार किया था, तो इसको आप नहीं भूलेंगे, ये क्वेश्चन पूछा गया। बाकी स्टॉप वॉच हो गया, स्ट्रोबोस्कोप हो गया, सबमरीन हो गया, टेक्योमीटर हो गया, यहाँ से क्वेश्चन तो नहीं बने। सबमरीन आपको पता है, इसको आप पनडुब्बी के नाम से जानते हो। स्टॉप वॉच आपने देखी होगी स्कूल वगैरह में, रनिंग वगैरह में उपयोग करी जाती है, स्टॉप वॉच का उपयोग यहाँ पे किया जाता है। हाँ, टैकोमीटर वायुयान की गति, ओके। बाकी मैं काम का यहाँ पे बहुत काम का जो है उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करता हूँ। इसमें देखिए काम के तो खास काम के तो आपके कोई ही नहीं, हाँ एक काम का इसमें देखिएगा टेलीस्कोप इसमें काम का है, यहाँ से क्वेश्चन बना हुआ है। टेलीस्कोप क्या होता है, जो दूरस्थ वस्तुएं जो होती हैं, इसी को दूरदर्शी के नाम से भी जाना जाता है। देखो मगर ऐसा नहीं पूछता, टेलीस्कोप के नाम से पूछता है, दूरदर्शी। टेलीस्कोप का उपयोग दूर स्थित वस्तुओं को मेजर करने के लिए या उनको देखने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। अगला देखिएगा, हाँ थर्मामीटर यहाँ से पूछा गया, थर्मामीटर बहुत बहुत काम का है। थर्मो ट्रांसफार्मर बाकी कुछ नहीं पूछा। थर्मोमीटर जो गैलीलियो ने बताया था, यहाँ पर क्या लिक्विड मर्क्यूरी, मर्क्यूरी जो लिक्विड स्टेट में ही होती है, ये पूछा था कि थर्मोमीटर में किसका उपयोग किया जाता है, तो मर्क्यूरी का यहाँ पर उपयोग आपको देखने को मिलेगा। और थर्मोस्टेट नाम से क्लियर होता है, थर्मो मतलब होता है टेम्परेचर, स्टेट मतलब उसको फिक्स रखना, तापमान को नियत करने वाला एक मीटर होता है, एक इंस्ट्रूमेंट होता है, थर्मोस्टेट कहा जाता है। खास काम के नहीं है इसमें। हाँ देखिएगा, बात करते हैं इसमें सबसे काम का है टरबाइन। तो टरबाइन क्या काम करती है, आपने देखा होगा पानी ऊपर से बहा, डैम आपने बना दिया, बांध बना दिया, तो टरबाइन क्या होगी, टरबाइन घूमेगी। तो पूछता टरबाइन किससे किस में ऊर्जा को परिवर्तित करती है, तो ये देखो काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देती है। जब घूमेगी तो मैकेनिकल एनर्जी किसमें, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में परिवर्तित हो जाती है। टरबाइन इस प्रिंसिपल पर कार्य करती है।
बात समझ में है? तो इसने पूछा कि किसमें किससे कन्वर्ट करेगी, तो पानी गिरेगा तो पानी में होती काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा, ये टरबाइन घूमी तो कन्वर्ट होगी मैकेनिकल एनर्जी में। ये शाफ्ट के थ्रू जुड़ी होती है, किससे, मोटर से जुड़ी होती है, तो मोटर ने इस यांत्रिक ऊर्जा को, मैकेनिकल एनर्जी को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर दिया, जिससे आपको क्या दिखाई देगा, आपको अब बल्ब वगैरह जलते हुए दिखाई देंगे। यूरोमीटर, हिंदी में इसी को बोलते हैं, रेनगेज मीटर भी बोलते हैं, या वर्षा मापी यंत्र के नाम से भी इसको जाना जाता है। अल्ट्रासोनोस्कोप देखिएगा, अल्ट्रासोनोस्कोप क्या होता है, यहाँ पे अल्ट्रासोनिक साउंड वेव का उपयोग किया जाता है, अल्ट्रासोनिक ध्वनि तरंगों का उपयोग किया जाता है। ऐसी ध्वनि ध्वनि तरंगें जिनकी आवृत्ति बीस हजार हर्ट्ज से क्या होती है, ज़्यादा होती है, उनको बोलते हैं अल्ट्रासोनिक साउंड वेव बोला जाता है। तो ब्रेन के ट्यूमर वगैरह बताने के लिए इसका उपयोग करते हैं। अल्ट्रा यूएसजी यही कहलाती है, अल्ट्रासोनोग्राफी जो होती है यूएसजी। तो गर्भस्थ बच्चा जो है उसका विकास का पता करने के लिए, किसी प्रकार का ट्यूमर का पता करने या आंतरिक अंगों को देखने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। वैक्यूम क्लीनर आप सभी को पता है, देखा भी होगा आप सभी ने। वेंचुरी मीटर देखिएगा, द्रवों के प्रवाह को मापने के लिए, मान लो एक पाइप में द्रव बह रहा है तो उसका प्रेशर कितना है, तो यहाँ पे वेंचुरी मीटर बताता है कि इसका प्रेशर कितना है। विस्कोसिटी मतलब श्यानता को मापने के लिए, ठीक है, बाकी खास काम किसमें नहीं है। हाँ, वोल्ट मीटर देखिएगा, दो बिंदुओं के बीच में आवेशों को बताने के लिए, आवेश कितना, चार्ज कितना, उसमें वोल्ट मीटर का यूज किया जाता है। जेरोक्स मशीन, फोटोकॉपी, एक्सरे, तो काम ये एक्सरे देखिएगा, एक्सरे मशीन थोड़ा सा काम का है। एक्सरे से क्या होता है, जो आंतरिक अंग जो होते हैं, हड्डियां जो होती हैं, हड्डियों को पता लगाने के लिए कहीं क्रैक तो नहीं है, तो एक्सरे का यूज किया जाता है। इस एक्सरे को रोंटजन ने खोजा था, ये क्वेश्चन पूछा गया है। बाकी तो इसमें काम का मुझे कोई भी नहीं दिख रहा है। वोल्ट मीटर है और एक्सरे मशीन। आखिरी में क्या है, ओके, जाइलोफोन है, संगीत का एक वाद्य यंत्र होता है जाइलोफोन, तो आपने देखा भी होगा। या मीटर देखिएगा, हाँ, वायुयान में ये प्रयुक्त होता है, जो वायु की दिशा परिवर्तन के बारे में बताता है, या मीटर जो होता है। और जिंकोमीटर एक बार मैंने हायर एग्जाम में देखा, जिंक को मतलब ये तो याद भी हो जाता है, जिंक मतलब जस्ता, जस्ते पर मुद्रण करने वाला, जो उसको प्रिंट करने वाला इक्विपमेंट होता है, जिंकोग्राफ जो होता है, खास काम का तो नहीं है। तो मैंने कुछ आपको खास मीटर्स यहाँ पे बताए हैं, इन मीटर से करीब 200 क्वेश्चंस बने हुए हैं। मैं आ, कल या परसों आपको सॉल्व कराऊंगा इसके ढेर सारे क्वेश्चंस। तो करीब मैंने आपको बताया 200 क्वेश्चन, जितना सा मैंने जो आपको बताया है ना, आपको लग रहा होगा करीब 200 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। ये 200 क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व कराऊंगा इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो कुछ मैं जानकारी आप सभी लोगों को बता दूं, अनअकैडमी जैसा आप सभी जानते हैं, यहाँ पर जो प्लस कोर्सेस जो होते हैं ये पेड कोर्सेस होते हैं जो कि मिनिमम फीस के साथ यहाँ पर डिज़ाइन किए जाते हैं। ये मिनिमम फीस बहुत ही कम फीस पे आपको देखने को मिलेंगे। अनअकैडमी आप सभी के लिए स्कॉलरशिप टेस्ट का आयोजन कर रही है, कर चुकी है क्या, तीन टेस्ट हो भी चुके हैं, एक डेट बचा हुआ है। जो एसआई में एडमिशन लेना चाहते हैं तो 26 जून है और 27 जून है यहाँ पर पीएससी के लिए। तो इस स्कॉलरशिप टेस्ट में आप रैंक लेकर आइएगा, फर्स्ट थर्ड रैंक वालों को 50% डिस्काउंट मिलेगा और फोर्थ चार से टेंथ रैंक वालों को मिलेगा 25% आपको डिस्काउंट यहाँ पर देखने को मिलेगा। MPPSC टी ट्वेंटी सीरीज आपकी तैयारी को बूस्ट करने के लिए अनअकैडमी लेकर आई है आपका एमसीक्यूज विद सीरीज। यहाँ पे आपको 20 मिनट में 20 क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे under the guidance of faculty. ये टेस्ट पेपर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको देखने को मिलेंगे, फ्री आपके ये रहेंगे पेपर्स।
बात करते हैं यादव सर आपके लिए लेकर आते हैं क्या मध्य प्रदेश, तो एक डेट यहाँ पर बची हुई है। मध्य प्रदेश का पहले पेपर कराते फिर उसको सॉल्व कराते। तो 25 तारीख को 8 बजे क्या करेंगे, 25 तारीख को डेट क्या फ्राइडे, फ्राइडे को ये पेपर को आपको पहले डिस्कशन आपको करने को देते हैं, ऑनलाइन ही होता है अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म के ऊपर, और फिर उसका डिस्कशन यहाँ पर कराया जाता है। 8 महीने के एक फाउंडेशन बैच यहाँ पे स्टार्ट हुआ प्री प्लस मेन्स का प्लस आंसर राइटिंग। तो जिनका लक्ष्य है 2021, तो इसको बैच को बिल्कुल आप ज्वाइन करिएगा। 8 मंथ वाला जो बैच यहाँ पे स्टार्ट हुआ है। और यदि मैं बात करूं कि जो 2 साल वाला बैच है, 2 ईयर का फाउंडेशन जो बैच है, मतलब जिनका लक्ष्य है 2022, इस बैच को बिल्कुल आप ज्वाइन करें। यहाँ पे एक हिंदी मीडियम का बैच स्टार्ट हुआ है, देखिएगा हिंदी मीडियम का बैच यहाँ पर स्टार्ट हुआ है, जिनका लक्ष्य है दो हज़ार बाईस, अ, बाईस है। और कुछ नए बैचेस हैं जो स्टार्ट होने वाले हैं, मैं आप सभी लोगों को बता दूं। हाँ, एक बैच आपको देखने को मिलेगा 17 जून से जो स्टार्ट हुआ है, ये 8 महीने का बैच है। और यहाँ पर MPPSC प्री मेंस है प्लस आंसर राइटिंग बैच है। इसके अलावा देखिएगा एक आ-, 8 महीने का फाउंडेशन बैच भी यहाँ पे स्टार्ट हुआ है, होगा मतलब 23 तारीख को होगा, एक 24 को होगा, एक 25 को होगा, और एक देखिए एक आंसर राइटिंग बैच यहाँ पे 30 तारीख को स्टार्ट होगा। तो इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे अनअकैडमी के ऊपर करीब 30 से 35 बैच हर मंथ यहाँ पे स्टार्ट होते हैं, हर मंथ आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। अनअकैडमी आप सभी के लिए लेकर आई है आ, आ, बहुत मिनिमम फीस पर प्रोफेशनली कॉम्पिटेंट और लीगली क्वालिफाइड लोगों से पढ़ने का मौका। तो यहाँ पर देखिए एक महीने की फीस सोलह सौ, तीन महीने की चार हज़ार, छः महीने की बहत्तर सौ, बारह महीने की अट्ठासी सौ और दो साल की फीस जो है बारह हज़ार आठ सौ फीस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ये जो मिनिमम फीस है, इस मिनिमम फीस पर आपको प्रोफेशनली कॉम्पिटेंट लोग आपको पढ़ाएंगे। तो यदि आप यहाँ पर कोड का यूज़ करेंगे अंकित, जो कि मेरा नेम है A N K I T Ankit C ten, तो इस कोड का यूज़ करके आपको मैक्सिमम डिस्काउंट आपको देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर अधिकतम डिस्काउंट देखने को मिलेगा यदि ये कोड का आप यूज करेंगे, क्या अंकित सी टेन। तो चूंकि फीस यहाँ पे अभी एक ऑफर भी चल रहा है, 12 महीने के साथ 2 महीने और 24 महीने के साथ 3 महीने का जो सब्सक्रिप्शन वाला प्लस वाला ऑफर आपको देखने को मिलेगा। यदि जो भी लोग एडमिशन लेना चाहते हैं बिल्कुल आप एडमिशन लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही जल्द MPPSC व्यापम कैटेगरी की फीस हाइक होने वाली है, फीस यहाँ पर बढ़ने वाली है। तो जो लोग तैयारी करना चाहते हैं घर बैठे सुरक्षित तौर पर, तो बिल्कुल आप ज्वाइन करिएगा अनअकैडमी को। यहाँ पर अनअकैडमी को आप ज्वाइन करके आपको ढेर सारे बेनिफिट मिलेंगे, ढेर सारा आपको फायदा मिलेगा। कोड जरूर याद रखिएगा अंकित, जो कि मेरा नेम है A N K I T Ankit C ten, इस कोड का यदि आप यूज़ करेंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट आपको देखने को मिलेगा, अधिकतम डिस्काउंट आप सभी को देखने को मिलेगा। ठीक है, तो बिल्कुल जो भी लोग लक्ष्य बनाए हो स्टेट पीएससी को फाइट करने का, तो बिल्कुल आप ज्वाइन करिएगा। धन्यवाद।